सुरीर कोतवाली छेतर के गाहों इरोली जिन्नारदार में एक ही परवार के दो पक्चों में दीवार लगाने को लेकर विवाद शुरू हो गया और बाद में देखते ही देखते दोनों पक्चों में जम कर लाथी डंडे और इंट पस्तर चलने लगे इस दोनों पक्चों से महलाओ समय करीब 9 लोग घायल हो गए सुचना पर पहुँची हंडेर डायल पुलिस और इलाका पुलिस ने मौक्चे पर पहुँचकर मामले को शार्ट कराया और दोनों पक्च के घायलों को ठाने ले आई जहां तरीर लेकर सभी घायलों को प्चार के लिए अस्पताल भीर दिया गया जांकारी के अनुसार सुभाष फोजी और सुरेश तवारी के बीच ग्राम पंचायट की जमीन पर दीवा लगाने को लेकर आपस में कहा सुनी हो गई थी दोनों पक्चों के अने लोगों के आजाने पर कहा सुनी जगड़े में बदल गई और देखते ही देखते दोनों तरफ से लाठी डंडे चलने लगे बहराल सुरेश पस के दो लोगों की हालत नाजग बनी हुई है सुरेश तुबारी पक्चि से गौरव संतो ज्यमेश और नेहा घायल हुए है जिसमें सुरेश और गौरव गंबी रूप से घायल है तो वहीं सुबाव सुजी पक्चि से सवता शामबीर संजे और मुनिता के चोटे आई है हम झाए हम चाप लोग दूसरी तरफ से कितने घायल हैं आच या सुबावर नख हो स्वाजी काते प country लोग ने तुमारे हहं है परवार केहीए आप परवार जब फूटे भास अब फूटे मखेश तरन जेको लेकर बेबाद हुआ है तरक लेको ना खाली दिवार के पीछ भाई के भी चाली दिवार के बीच रस्ता में कर दूब तूम दाम आज़ेगी दिवार को लगा रही हो इसी बात कर लेको जाए है अग